Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा यहाँ पर अगर हम ESIC quota की बात करते हैं कि भाई ESIC में किस कॉलेज में कितनी रैंक तक एडमिशन इस कोटा में मिल जाता है, तो वहाँ पर अगर आप बात करेंगे तो पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए बच्चों हमारी सीरीज़ में कि कितनी सीटें हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आईपी कोटा की इन इन कॉलेज में नौ कॉलेजेस में अलग से कोटा सीटें हैं, forty three, sixty five, twenty five, fifty six, total three eighty three seats हैं। इसके बाद अगर हम इसके फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि इसमें कितने कितने जनरली आपको पैसे पे करने होते हैं, तो जैसे कि ये जो ऊपर के तीन कॉलेजेस आपको गुलबर्गा हरियाणा नज़र आ रहा है, यहाँ पर चौबीस हज़ार रुपये तक की जो है जनरली फ़ीस होती है एक साल की। फ़ीस स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करता हूँ। उसके बाद आपको नज़र आ रहा है कि भाई एक कॉलेज आपका वेस्ट बंगाल का भी है, एक चेन्नई का है, एक बेंगलोर का है, एक तमिलनाडु का है। तो ये अलग-अलग जगह के जो आपको कॉलेजेस नज़र आ रहे हैं, जैसे चेन्नई का जो आपको ESIC पे जसमेर नज़र आ रहा है, या कर्नाटका का, कर्नाटका में दो कॉलेज अलग-अलग नज़र आ रहे हैं, या हैदराबाद में नज़र आ रहा है, या तमिलनाडु में नज़र आ रहा है, या लाल बहादुर शास्त्री या परिपल्ली नज़र आ रहा है। तो ये जितने भी अलग-अलग कॉलेजेस हैं, अगर हम इसकी बात करते हैं कि इन कॉलेजेस में कितनी जनरली हमारे को फ़ीस जो है वो पे करनी पड़ती है, तो जो हमारा बेंगलोर का कॉलेज है जिसमें कि छप्पन सीटें हैं आपको नज़र आ रहा होगा, इस कॉलेज की अगर हम फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ये चौबीस हज़ार रुपये के आसपास इसकी भी फ़ीस स्ट्रक्चर रहती है। बेंगलोर के कॉलेज के बाद जो आपको गुलबर्गा का कॉलेज नज़र आ रहा होगा उसकी फ़ीस भी जनरली चौबीस हज़ार रुपये ही देखने में आती है। उसके बाद जो हमें ESIC Chennai का कॉलेज जो तमिलनाडु में नज़र आएगा उसकी अगर हम फ़ीस की बात करेंगे तो वो हमें थोड़ी सी ज़्यादा महंगी फ़ीस देनी पड़ती है, एक लाख रुपए के आसपास उस कॉलेज की हमें फ़ीस फ़ी जो है वो पे करनी पड़ती है। उसके बाद गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो हमारा ESIC hospital Coimbatore का है उसमें चालीस हज़ार रुपये के आसपास जो है फ़ीस होती है। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करते हैं अगला जो हमारे पास कॉलेज होगा वो ESIC medical college Hyderabad की बात हम करेंगे तो हैदराबाद में चौबीस हज़ार रुपये के आसपास फ़ीस है, कोई ज़्यादा फ़ीस नहीं है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे हैदराबाद के बाद तो कोलकाता की बात करेंगे जो कि वेस्ट बंगाल में है। उसकी अगर हम बात करते हैं जो वेस्ट बंगाल का कॉलेज है तो उसकी फ़ीस भी ज़्यादा नहीं है, एक लाख रुपए, थोड़ी सी मतलब ज़्यादा है बट बहुत ज़्यादा नहीं है। श्री लाल बहादुर शास्त्री की चौवालीस हज़ार रुपये फ़ीस है बेटा।
और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो कोल्लाम है उसकी फ़ीस जो आपके पास छत्तीस हज़ार रुपये के आसपास फ़ीस या चालीस हज़ार के आसपास आपको फ़ीस पड़ेगी। तो फ़ी के बाद अगर हम ये बात करें कि भाई इन पर्टिकुलर कॉलेजेस में किस कैटेगरी या कहाँ तक आपको एडमिशन की आप उम्मीद रख सकते हैं, तो सबसे पहले हम लोग इसमें लिस्ट में वन बाय वन चलते हैं। फरीदाबाद हरियाणा की बात कर लेते हैं। तो अगर आप हरियाणा के लिए एडमिशन लेना चाह रहे हैं और आपकी जो कट ऑफ है, मैं यहाँ पर बता देता हूँ बेटा आपको वन बाय वन कि अगर आप हरियाणा में एडमिशन लेना चाहते हैं और हरियाणा के ईएसआईसी के लिए अगर आपकी यूआर रैंक पूछी जाए कि कितनी होनी चाहिए, तो उन्नीस हज़ार रैंक तक आपको आराम से एडमिशन मिल जाएगा। ओबीसी के लिए पैंतीस हज़ार तक मिल जाएगा। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो इक्कीस हज़ार तक मिल जाएगा। एससी की बात करें तो एक लाख बत्तीस हज़ार तक मिल जाएगा। और अगर हम एसटी की बात करते हैं तो दो लाख सत्ताईस हज़ार रुपये तक भी आपको आराम से यहाँ पे मिल जाने की उम्मीद रहती है। हरियाणा के बाद अगर हम और देखें कॉलेजेस कौन-कौन से हो सकते हैं, तो भाई चलो वन बाय वन उनकी बात कर लेते हैं। तो जो कोल्लाम का कॉलेज है, अगर मैं कोल्लाम के कॉलेज में अपना देखूं तो अगर यूआर कैटेगरी में रैंक पंद्रह हज़ार तक है तो आपको आराम से मिल जाएगा। एससी कैटेगरी में अगर रैंक अट्ठारह हज़ार नौ सौ तक है तो मिल जाएगा। एसटी कैटेगरी में यहाँ पर सीट पिछली बार नहीं है हमारे पास, कट ऑफ अभी ढूंढेंगे। ओबीसी कैटेगरी में जो है बीस हज़ार तक मिल जाएगा। और अगर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आप देखेंगे तो पचास हज़ार रैंक तक आपको यहाँ पे एडमिशन आराम से मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगर हम अगले कॉलेज की यहाँ पे बात करते हैं तो कोयम्बटूर का जो हमारा ESIC medical college है, तो कोयम्बटूर में यूआर कैटेगरी में अगर आपकी रैंक पच्चीस हज़ार तक है, ओबीसी में अगर आपकी रैंक तीस हज़ार तक है, ईडब्ल्यूएस में अगर आपकी रैंक छियालीस हज़ार तक है, एससी में अगर आपकी रैंक एक लाख चौहत्तर हज़ार तक है तो आपको आराम से एडमिशन यहाँ पे मिलने की पूरी उम्मीद रहती है। अगर आप बेंगलोर की बात करते हैं, इसके बाद जो हमारा कॉलेज एक ESIC Bangalore में भी है क्योंकि, तो वहाँ पर यूआर रैंक अगर आपकी तीस हज़ार तक है तो आपको पूरे चांस हैं। अगर आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपकी रैंक टू लाख तक है तो भी चांसेस हैं। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं और अगर आपकी रैंक फोर्टी थाउजेंड तक है तो आपको एडमिशन मिल जाएगा। एसटी कैटेगरी की अगर हम बात करते हैं तो वो फाइव लाख तक भी एडमिशन बेंगलोर के ESIC में मिल जाता है, जो कि काफ़ी सरप्राइजिंग होता है। उसके बाद अगर आप बात करते हैं चेन्नई का जो हमारे पास कॉलेज है कि चेन्नई के कॉलेज में क्या होगा, तो चेन्नई में अगर आपकी यूआर रैंक तीस हज़ार तक है, ओबीसी की रैंक छत्तीस हज़ार तक है, ईडब्ल्यूएस की रैंक उनतालीस हज़ार तक है और एससी की रैंक अगर एक लाख तीस हज़ार तक है तो आराम से मिल जाएगा। सेकेंड राउंड में और पीछे तक भी कट ऑफ जा सकती है। एसटी में टू लाख रैंक तक भी पूरे चांसेस रहेंगे चेन्नई कॉलेज के। इसके बाद सिक्स्थ जो हमारे पास कॉलेज है that is of Hyderabad ESIC। तो अगर हम हैदराबाद ESIC की बात करते हैं और वहाँ की कट ऑफ अगर हम देखते हैं तो यूआर कैटेगरी में अगर आपकी रैंक छत्तीस हज़ार के आसपास तक है, ओबीसी कैटेगरी में अगर आपकी रैंक पैंतालीस हज़ार तक है, एससी कैटेगरी में अगर आपकी रैंक एक लाख पचपन हज़ार तक है और अगर एसटी कैटेगरी में आपकी रैंक दो लाख बीस हज़ार तक है और अगर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आपकी रैंक छियालीस हज़ार तक है तो आपको एडमिशन मिलने की पूरी संभावना है हैदराबाद में भी। अब जो हमारा मंडी का कॉलेज है लाल बहादुर शास्त्री, अगर हम उसकी बात करते हैं हिमाचल प्रदेश, तो यूआर में आपकी रैंक बयालीस हज़ार तक होनी चाहिए, एससी कैटेगरी में आपकी रैंक दो लाख तक, एसटी में चार लाख तक भी एडमिशन हो जाएगा, ओबीसी कैटेगरी में छप्पन हज़ार तक एडमिशन सरप्राइजिंगली यहाँ पर हो जाता है और ईडब्ल्यूएस में पचास हज़ार तक एडमिशन होने की पूरी संभावना है। बच गए दो कॉलेज भाई, एक तो है गुलबर्गा कि गुलबर्गा के कॉलेज में अगर आपको एडमिशन चाहिए ESIC में तो यूआर कैटेगरी में पैंतालीस हज़ार तक रैंक लानी है, ओबीसी कैटेगरी में पचास हज़ार तक रैंक लानी है, एससी कैटेगरी में दो लाख तक रैंक लानी है और एसटी कैटेगरी में तो छः लाख रैंक पर भी एडमिशन गुलबर्गा में मिल जाता है। Last ESIC colleges ESIC Kolkata, अगर हम इसकी बात करते हैं तो यूआर कैटेगरी में पचास हज़ार रैंक, ओबीसी कैटेगरी में पचपन हज़ार से सत्तावन हज़ार रैंक, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में भी पचपन हज़ार रैंक, एससी कैटेगरी में दो लाख बीस हज़ार रैंक और last but not the least is the ST category, जिसमें अगर हम रैंक सेवन लाख सेवन पॉइंट फाइव लाख तक भी आती है तो भी it will work for you. तो ये हमारी बात हो गई ESIC की कि भाई ESIC के अंदर अगर हमें एडमिशन देखना है तो कहाँ तक हम कोलकाता में या गुलबर्गा में अपनी उम्मीद रख सकते हैं कि इस रैंक तक हमें एडमिशन मिल जाएगा। अब इसमें एक क्वेश्चन ये भी हो जाता है कि आईपी सर्टिफिकेट कैसे मिलेगा कोटा का, तो भाई ये आपको ESIC quota के लिए अप्लाई करना होता है ESIC के ऑफिस में जाकर, वो वहाँ पर आपको मिल जाएगा आसानी से, हर स्टेट में जो है इसमें अलग अलग रहता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम आगे बात करते हैं तो ये वाली हमारी वीडियो पूरी हो जाएगी बेटा। डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ के बारे में आपको अगर जानना हो तो वो आप हमसे बाद में अलग से पूछ सकते हैं कि क्या कट ऑफ रहेगी। Thank you so much for watching the video friend, please subscribe to channel.